सिर्फ इंजीनियरिंग नहीं, तुम कोई भी डिग्री जैसे B com, B C A, B A, B S C और डिप्लोमा में पास हो सकते हो सिर्फ 10 से 12 घंटे पढ़ाई करके। अब ऑब्वियसली अगर तुम्हें ज़्यादा स्कोर करना है तो तुम्हें ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, दो दिन पहले ही एग्जाम की तैयारी शुरू करनी पड़ेगी। लेकिन अब ऐसे भी स्टूडेंट होते हैं जिनके पास सिर्फ एक दिन बचा है और वो सिर्फ 10 से 12 घंटे में सारे यूनिट कवर करके पास होना चाहते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम वही जानेंगे कैसे आप 10 से 12 घंटे में पढ़ाई करके एक अच्छा स्कोर, अब एक अच्छा स्कोर क्या होता है कि तुम पास हो सकते हो, ठीक है। अच्छा स्कोर यानी अगर तुम्हें बहुत ज़्यादा मार्क्स चाहिए तो तुम्हें ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, 12 घंटे में कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और यहाँ हम एक स्मार्ट तरीका जानेंगे। एआई का ज़माना है, सब कुछ स्मार्ट हो रहा है तो तुम्हें भी स्मार्ट होना पड़ेगा। सबसे पहले एक सिनेरियो इमेजिन करते हैं कि कल हमारे एग्जाम है और आज हम पढ़ाई करने बैठ गए। अब नॉर्मली सभी इंजीनियर ऐसा ही करते हैं। अब तुम बैठ गए पढ़ाई करने, टेक्स्ट बुक ओपन कर ली। अब जो बुक की लैंग्वेज होती है ना वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होती है। स्टार्ट करते ही थोड़ा बहुत समझ में आता है तब तक अच्छा भी लगता है, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ोगे सब कुछ दिमाग से ऊपर जाता है और फिर तुम्हें आलस आता है और तुम पढ़ाई छोड़ देते हो। अब इससे बचने के लिए तुम क्या कर सकते हो, chatgpt की मदद ले सकते हो। सबसे पहले अपना टेक्स्ट बुक साइड में रखो रेफरेंस के लिए और अब एक से दो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाओ। अब तुम्हारे पास पॉइंट है कि तुम्हें क्या पढ़ना है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में जो जो क्वेश्चन आए हैं उनके पॉइंट्स तुम्हें पढ़ने हैं, उसकी कॉन्सेप्ट तुम्हें क्लियर करनी है। अब अपना लैपटॉप ओपन करो, chatgpt खोलो और, और एक एक क्वेश्चन उससे पूछो। अब chatgpt तुम्हें उनके आंसर इतने सिंपल लैंग्वेज में देगा कि तुम उससे आसानी से समझ सकते हो, लेकिन फिर भी तुम्हें समझ में नहीं आता तो उससे तुम्हें एक अलग प्रॉम्प्ट देखिए, जैसे explain me in very simple language या फिर explain me like I am reading it first time, ऐसे कुछ भी अलग अलग प्रॉम्प्ट तुम देखकर उससे एक आसान आंसर ले सकते हो। उस आसान आंसर को तुम पढ़ के समझ सकते हो। अब वो समझ कर तुम्हारी कॉन्सेप्ट क्लियर होती है तो बहुत अच्छी बात है। chatgpt ने जो सिखाया है तुम्हें उसके नोट्स बनाओ और जब तुम्हें रिवीजन करनी है तो उन नोट से रिवीजन करो। अगर उस क्वेश्चन में डायग्राम जरूरी है तो टेक्स्ट बुक तुम्हारे साथ में होगा, उस, उस टेक्स्ट बुक से डायग्राम निकालो, डायग्राम रट लो। मतलब तुम्हें अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हो कि डायग्राम अच्छे से याद रहती है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं रहती तो पूरी रटनी है, ठीक है। तो डायग्राम रट ली, नोट्स बना ली, अब इससे तुम्हारा फिफ्टी परसेंट काम हो गया। फिर भी अगर तुम्हें कोई कॉन्सेप्ट है जो समझ में नहीं आ रही है और याद नहीं रहती तो तुम Get Smashers, five minutes engineering, last moment tuition जैसे यूट्यूब चैनल खोल सकते हो। अगर तुम अलग डिग्री में जैसे B A, B com, B S C, तो तुम यूट्यूब चैनल पे वो सर्च कर सकते हो। कॉन्सेप्ट क्लियर होने के बाद तुम उसे आसानी से लिख सकते हो। तो यही करना है, chatgpt में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डालो, उसके आंसर निकालो और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगर तुमने कर लिए तो मतलब तुम पास हो गए और तुम स्कोर भी ज़्यादा कर सकते हो। अब ये तो हो गया थ्योरेटिकल क्वेश्चंस के लिए, लेकिन कई बार एग्जाम में प्रॉब्लम्स भी आती है, न्यूमेरिकल्स भी आती है, तो उसका क्या करें। तो न्यूमेरिकल्स तो तुम्हें chatgpt नहीं देगा और देगा भी तो कई बार गलत आंसर देता है। तो इसके लिए तुम बार्ड यूज कर सकते हो। बार्ड में तुम्हें क्या है, सिर्फ न्यूमेरिकल का फोटो निकाल के सबमिट कर सकते हो, उसका आंसर भी वो देगा। लेकिन कई बार एआई का जो आंसर होता है वो हमें फिर से चेक करना पड़ता है क्योंकि वो गलत भी हो सकता है, ठीक है। तो अगर न्यूमेरिकल तुम्हें सीखना है तो मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा तुम यूट्यूब चैनल से या तुम अपने आपसे मतलब टेक्स्ट बुक से ही सीखो। हाँ अगर तुम्हें कुछ हेल्प चाहिए तो chatgpt या बार्ड से पूछ सकते हो, लेकिन उसका आया हुआ आंसर फिर तुम्हें चेक करना है, ठीक है? पूरी तरह उस पर निर्भर नहीं रहना। और ये सिर्फ मैंने एग्जाम चल रही है मेरी और तो मैंने chatgpt का इस्तेमाल किया, उससे मैंने रिविजन की, तो इसीलिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है? मैं सिर्फ अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ जो मैं अपने एग्जाम में अप्लाई करता हूँ।